आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ये गुजराती स्टाइल लड्डू की रेसिपी और इसमें मैं गेहूं के आटे जो रोटी बनाते हैं वो वाला आटा और सूजी को मिक्स करके नहीं बनाने वाली हूँ। जो प्रॉपर तरीका है वो मैं बताने वाली हूँ और परफेक्ट मैप के साथ बताऊँगी। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो एकदम टेस्टी और दानेदार लड्डू बनेंगे आपके। तो चलिए फटाफट से हम रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए पहले हमें लड्डू का आटा चाहिए। तो ये इस तरीके का आटा हमारे यहाँ मिलता है। अगर आपके वहाँ ना मिलता हो तो आप गेहूं को पीस के भी इस तरीके का आटा बना सकते हो। तो ये सूजी जैसा ही दिखता है, सूजी नहीं है, ये गेहूं का आटा है, पर इस तरीके से दरदरा आता है। तो हमें वो आटा चाहिए। तो मैं यहाँ पे दो कटोरी ये आटा ले रही हूँ। अगर आप पीस नहीं सकते हो या ऐसा आटा नहीं मिलता है तो फिर आप जो रोटी बनाते हो वो आटा ले लीजिए गेहूं का और इसमें सूजी डाल के आप बना सकते हो। पर वो रेसिपी मैं नेक्स्ट टाइम लेके आऊँगी। अभी मैंने ये रेसिपी आपके लिए बनाई है तो मैं वो शेयर कर रही हूँ। तो इस तरीके का आटा आता है, दिखता है बिल्कुल सूजी जैसा, पर सूजी नहीं होता है ये। और इसके बाद अब हम इसमें दो करछुल तेल डालेंगे। पहले मैंने एक करछुल डाल के इसे मिक्स कर लिया है। एकदम अच्छे से मिक्स करना है इसे। और आप ऑयल की जगह पे यहाँ पे घी भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे तेल डाला है और मैंने जो दूसरा करछुल डाला था तो उसका सॉरी मैंने वो क्लिप में शूट करना भूल गई हूँ। तो आप वो भी डाल दीजिएगा दूसरी बार भी ऑयल और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और एक बार आप ज़रूर मेरी रेसिपी ट्राई करें, इसके बाद आप चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, पर एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाए। तो अच्छे से इसे मिक्स करना है, आप देख सकते हो कि मुझे कितना टाइम लग रहा है इसे मिक्स करने में। और जब ये मिक्स हो जाए इसके बाद अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका आटा गूँथ लेंगे। आटा बहुत ही हार्ड भी नहीं होता है, बहुत सॉफ्ट भी नहीं होता है ये। तो पहले हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटा गूँथ लेंगे। जो हम भाखरी बनाते हैं तो उस तरीके का आटा हमें गूँथना है। भाखरी के लिए जो आटा गूँथते हैं वो, अब हमारे यहाँ गुजराती में तो भाखरी ही बोलते हैं, जो तेल वाली रोटी बनाते हैं इसे। आपके वहाँ क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता है, आप मुझे कमेंट में बताना कि आप इसे क्या बोलते हैं वो। तो इसके लिए जो हम आटा गूँथते हैं भाखरी का, तो उस तरीके का आटा हमें ये गूँथना है लड्डू के लिए। और अब ये आटा भी रेडी है, मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसा रखना है वो। देखिए इस तरीके से होना चाहिए। और 10 मिनट इसे रेस्ट करने देंगे। 10 मिनट के बाद अब हम इसका मुठिया बना लेंगे। तो इस तरीके से थोड़ी सी लोई लेनी है और ऐसे हाथों की हेल्प से इस तरीके से हमें ये मुठिया बना लेना है, इस तरीके से। तो मैं सारे आटे से पहले बना लूँगी मुठिया। दूसरा भी मैं दिखा देती हूँ कि कैसे बनाना है वो। इस तरीके से बनाएंगे तो फटाफट से बन जाएगा ये।
और हमें ऐसे फिंगर डाल के ऐसे बनाना है। और आप चाहो तो हाथों पे घी या तेल लगा के भी बना सकते हो, पर मुझे नहीं ज़रूरत पड़ी थी, इसलिए मैंने नहीं लगाया था। तो अब सारे मुठिया मैंने बना लिए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसके लिए मैंने पहले से ही कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब हमें इसे फ्राई करना है। अब यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है, जब तेल गर्म हो जाए इसके बाद ही हम इसे फ्राई करेंगे और हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है, वरना ये अंदर कच्चा रह जाएगा। तो एक एक करके हम सारे मुट्ठे डाल देंगे, जितने आ सके उतने। मेरे सारे आ गए थे एक ही बार में, तो हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। और थोड़ा टाइम लगेगा इसे फ्राई होने में, तो पेशेंस रखना पड़ेगा। अगर जल्दी जल्दी में हाई फ्लेम पे पका लिया तो सारे जल जाएंगे और पूरी मेहनत बेकार हो जाएगी, तो ऐसा मत करना। और तेल आपको इतना लेना है जितना आप देख सकते हो यहाँ पे कढ़ाई में। तो जो हमने मुठिए डाले हैं तो वो सारे डूबने चाहिए तेल में, तो इतना तेल तो हमें लेना ही है, तभी ये अच्छे से फ्राई होगा। और थोड़ी देर के बाद हमें इसे उल्टाना है ताकि दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए और रेड कलर का होगा ये हल्का सा, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। तो अब आप देख सकते हो कि ये सारे मुठ्ठे फ्राई हो गए हैं। ऐसा कलर होना चाहिए, वहाँ तक हमें इसे फ्राई करना है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। थोड़ा ही होने देना है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। और ये ठंडा हो रहा है तब तक हम एक और चीज़ रेडी कर लेते हैं। तो जो पैन में मैंने अभी फ्राई किए हैं मुठ्ठे, तो उसी पैन को मैं यूज़ कर रही हूँ फिर से। तो इसमें हमें डालना है घी, दो चम्मच बेसन डालना है और दो चम्मच सूजी डालनी है। आप यहाँ पे सूजी नहीं है तो स्किप कर सकते हो, पर बेसन को स्किप नहीं करना है क्योंकि बेसन से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है ये लड्डू में। और अब इन दोनों को हम भून लेंगे और फ्लेम यहाँ पे एकदम लो रखनी है, लो फ्लेम पे ही इसे भुनना है और स्पैचुला से ऐसे चलाते भी जाना है इसे कंटिन्यूअसली। तो इसमें से हल्की सी स्मेल आएगी जब ये बेसन और सूजी भुन जाएंगे तब। तो बस वहाँ तक ही हमें इसे भुनना है और इसके बाद अब हम गैस को बंद कर देंगे। और अब जो हमने मुठ्ठे को रखा था ठंडे होने के लिए, तो इसे भी इस तरीके से अब हमें तोड़ना है। तो इसलिए मैंने बोला था कि बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। अगर ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो फिर आप हाथों से इस तरीके से नहीं तोड़ पाओगे। तो हल्का सा जब गर्म और हल्का ठंडा आप हाथों से पकड़ सको, बस उतना ठंडा हो जाए तब हम इसे इस तरीके से तोड़ लेंगे और इसके बाद हमें इसे मिक्सी जार में डाल के पीस लेना है। तो पहले मैं आधा ही डाल रही हूँ इसमें, एक साथ में ही सब डाल के नहीं पीस लेना है। तो पहले आधा डाल के मैं पीस रही हूँ। और हमारे यहाँ गणपति जी को यही लड्डू का भोग लगता है, तो इसलिए हम यही लड्डू बनाते हैं गणपति में भी।
तो अब मैं आपको दिखा देती हूँ पीसने के बाद इस तरीके से ये दरदरा ही होना चाहिए, ऐसा ही पीसना है हमें, इसका पाउडर नहीं बनाना है। और अब जो हमने अभी बेसन और सूजी को भूना था तो उसी कढ़ाई में मैं इसे डाल रही हूँ। इसी में हम मिक्स कर लेंगे और लड्डू बना लेंगे इसी में ही, ताकि बहुत ज़्यादा बर्तन ना हो। तो इसमें मैं डाल रही हूँ और जो बाकी का बचा था तो वो भी मैं पीस लूँगी और इसे भी इसके अंदर फिर से हम वो कढ़ाई में डाल देंगे। और पहले हम स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे, इसके बाद हम हाथों का यूज़ करेंगे, क्योंकि जो हमने बेसन और सूजी को भुना है अभी तो वो नीचे बैठ गया है। तो पहले हम स्पैचुला से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हाथों से, ताकि जो लम्स है, जो गुठलियाँ बनेगी, तो वो हम हाथों से इसे तोड़ लेंगे। तो अब आप देख सकते हो कि स्पैचुला से तो ये मिक्स हो गया है अच्छे से। अब हम हाथों से मिक्स करेंगे और साथ में जो गुठलियाँ है वो भी तोड़ते जाएंगे, क्योंकि जब हम बनाएंगे लड्डू और ये गुठलियाँ रह जाएगी तो फिर वो मुंह में आएगी और उसमें फिर चीनी और वो किसी का भी टेस्ट नहीं आएगा। तो इसलिए हमें इसे पहले तोड़ देना है। और इसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ काजू, बादाम और पिस्ता को कट करके। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। और थोड़ा सा मेरे पास जायफल था तो मैंने वो भी पीस के डाला है। थोड़ी सी इलायची का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा मैं यहाँ पे नारियल का बुरादा भी डाल रही हूँ, जिसे डेसिकेटेड कोकोनट भी बोलते हैं। और मेन इसका इंग्रेडिएंट है वो है किशमिश, तो वो भी डाल देंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे पाउडर शुगर डालेंगे, मतलब जो चीनी है इसे मैंने मिक्सर में पीस लिया था, तो इसे हमें एक कटोरी डालना है। तो जो कटोरी से मैंने आटा लिया था पहले, तो वही कटोरी से मैं यहाँ पे ये चीनी पाउडर ले रही हूँ। तो दो कटोरी आटा था तो हम यहाँ पे एक कटोरी चीनी लेंगे। और अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना है तो आप टेस्ट करके अपने हिसाब से फिर इसमें कम ज़्यादा कर सकते हो, पर ये जो मेज़रमेंट है तो उससे ये कंप्लीट बन जाएगा, परफेक्ट मेज़रमेंट है ये। और इन सबको पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे यहाँ पे घी। तो घी तो आप अपने हिसाब से ही डाल सकते हो, इसमें कोई मेज़रमेंट नहीं है, आप लड्डू बना पाओ उतना घी होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे ये दो नहीं तीन चार चम्मच मैंने घी डाला था, ये बड़ा चम्मच है। तो तो जब तक आप लड्डू आपका बन सके तो वहाँ तक आपको घी डालना है, इसमें कोई मेज़रमेंट नहीं होता है, वो आप अपने हिसाब से ही डालना है। तो घी डालने के बाद भी इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हो कि देखिए ऐसा इतना मैंने घी डाला है कि आप हाथों से ऐसे लड्डू इसका बना सकते हो। तो अब ये परफेक्ट है हमारा आटा, अब हम लड्डू बना लेंगे। तो इस तरीके से हाथों से आप जो भी तरीके से बनाते हो तो उस तरीके से आप बना लीजिए। तो हम तो ऐसे ही बनाते हैं।
तो सारे लड्डू मैंने बना लिए हैं, एक प्लेट में निकाल लिए हैं और मैं आपको एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ। और आप देख सकते हो कि ये कितना दानेदार बना है और बहुत ही टेस्टी बनते हैं इस तरीके से। तो आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आपको रेसिपी कैसी लगी। मैंने बहुत सारी रेसिपी शेयर की है मेरी चैनल पे, आप कोई भी रेसिपी ट्राई करें और इसके बाद आप वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे खसखस, अगर नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। मेरे पास थी तो मैंने डाली है, क्योंकि खसखस हम इसके अंदर भी डालते हैं और इसे ऊपर से भी इस तरीके से हम डालते हैं। और जब हमने इसके अंदर चीनी, ड्राई फ्रूट्स वो सब डाला, तब भी हम इसमें खसखस डालते हैं और स्किप भी कर सकते हो, मैंने नहीं डाला है। और इसके बाद क्या करते हैं, जब लड्डू बन जाए तब एक प्लेट में हम खसखस ले लेते हैं और फिर पूरे लड्डू को इसके अंदर घुमा देते हैं ताकि सारे लड्डू के ऊपर ये खसखस चिपक जाए। मैंने इसलिए नहीं बताया है क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता, तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। और अब ये लड्डू तो बनकर तैयार है। आपको कैसी रेसिपी लगी है वो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye bye.